Hello students, how are you? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। और आज हम, जैसा कि आप पीछे देख रहे हो, आज मैं जो कोर्स लेकर आया हूँ B.Tech through CUET exam 2020, okay, यानी कि ये कोर्सेज B.Tech के लिए है जो बच्चे B.Tech में admission लेना चाहते हैं CUET exam के थ्रू, ना कि जेईई मेंस और जेईई एडवांस के थ्रू। ओके, जैसा कि आपको पता है कि इस साल CUET यानी कि सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में admission के लिए कॉमन एंट्रेंस एग्जाम होने जा रहा है, that is called CUET 2020। Okay, यानी कि जो सेंट्रल university है, जो गवर्नमेंट फंडेड university है, उनमें एंट्रेंस, उसमें जाने के लिए, उनके कोर्सेस लेने के लिए आपको सिर्फ एक ही एग्जाम के होकर गुजरना पड़ेगा, that is CUET 2020। Okay, लेकिन मैं स्पेसिफिक ओनली B.Tech कोर्सेज के लिए ही बात करूंगा, यानी कि जो बच्चे B.Tech में admission लेना चाहते हैं, यानी कि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनको ये पता नहीं होता कि CUET के थ्रू भी B.Tech में admission मिलता है या नहीं। आज इसी वीडियो में हम इसी के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं और इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा। इस वीडियो में उन चुनिंदा यूनिवर्सिटीज को लेकर आया हूं जो B.Tech के लिए admission देती है, और कौन से एग्जाम के थ्रू, ओनली CUET exam के थ्रू। ओके, ना तो आपको जेईई मेंस देने की जरूरत है, ना ही जेईई एडवांस देने की जरूरत होगी। ओके, तो कुछ हमने कुछ एक्सप्लोर किया है, कुछ हमने ऐसी university निकाली है जो B.Tech के लिए admission देगी। आज मैं उसी के बारे में पूरी डिटेल्स में बताऊंगा, कौन सी university कितनी अच्छी है, उसके रैंकिंग क्या है, वहां पर क्या-क्या फैसिलिटीज है, एकेडमिक फीस क्या है, प्लेसमेंट क्या है, वहां पर कितना हाईएस्ट प्लेसमेंट गया हुआ है, उन सब के बारे में चर्चा इस वीडियो में करने जा रहे हैं। ओके, तो फर्स्ट हम देखते हैं, आ, सबसे पहले university आती है दिल्ली university, डीयू, जिसका नाम आपने बहुत ही अच्छी तरह सुना है। डीयू बहुत ही फेमस university है, दिल्ली university. और दिल्ली university भी जो पहले जो एग्जाम हुआ करता था इसमें जाने के लिए, आ, ये या तो 12th base के परसेंटेज पर बेसिस पर इसमें admission हुआ करता था, और या फिर इसका खुद का एंट्रेंस एग्जाम हुआ करता था डीयूसीईटी, ठीक है। तो उसके थ्रू ही इसी university में जाते थे। लेकिन इस साल से, इस साल से यदि कोई बच्चा इस university में जाना चाहता है तो उसको CUET exam ही देना पड़ेगा। ओके, सिर्फ मैं B.Tech कोर्सेज की बात कर रहा हूं। दिल्ली university एक बहुत बड़ा नाम है और इसमें एक छोटा सा पार्ट है जो cluster innovation centre, cluster innovation centre जिसकी मैं बात कर रहा हूं, क्लस्टर इनोवेशन सेंटर यानी कि सीआईसी बच्चों ये आ, जिसमें एक पार्ट है, university का पार्ट है जो B.Tech में admission देता है। अब जो बात हुई है यहाँ पर भी कोर्स ब्रांचेज कौन कौन सी होगी, डीयू सिर्फ दो ब्रांचेस के लिए admission ले रहा है B.Tech में। एक है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, सेकंड है मैथमेटिकल इनोवेशन एमआई। सिर्फ दो ब्रांचेज के लिए admission लेगा B.Tech के लिए। अब इसमें क्या-क्या नीड होगी, जिस तरह से कौन सा एग्जाम देना पड़ेगा CUET में, आ, इसने जो रिक्वायरमेंट मांगी है बच्चों, सेक्शन ए फर्स्ट में से, सेक्शन ए में से आपको एनी लैंग्वेज यहां पर दिया हुआ है कि एनी लैंग्वेज यानी कि जो थर्टीन लैंग्वेज है सेक्शन ए में, ठीक है, उसमें से कोई सी भी एक, एक लैंग्वेज आपको सेलेक्ट करना होगा, उसका एग्जाम आपको CUET में देना पड़ेगा। ओके, B.Tech इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और मैथमेटिकल इनोवेशन में भी यही होगा। डोमेन सब्जेक्ट में ओनली आपको maths सेलेक्ट करना है, ओनली mathematics, ओके, ना यहाँ फिजिक्स लेना है, ना ही केमिस्ट्री का देना है, ना ही बायोलॉजी का देना है, ओनली mathematics इसकी रिक्वायरमेंट है। और सेक्शन थर्ड में से जनरल टेस्ट भी आपको देना होगा यदि आप डीयू में admission लेना चाहते हो B.Tech के लिए, और वहां पर उसके रिक्वायरमेंट्स क्या है, एनी लैंग्वेज जो टोटल 33 लैंग्वेज है उसमें से कोई सी भी एक लैंग्वेज में आपको सेलेक्ट करना है। maths कंपलसरी है, mathematics तो पहले से है, और जनरल टेस्ट सेक्शन थर्ड में से जनरल टेस्ट, जनरल टेस्ट मतलब जीके रीजनिंग क्वांट, ये एग्जाम भी आपको देना होगा, तभी जाकर आप डीयू में admission ले सकते हो, राइट। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और मैथमेटिकल इनोवेशन ब्रांच के लिए सिर्फ ये दो ब्रांच के लिए ही यहां पर admission होगा। और यदि बात करें एकेडमिक फीस की, और एकेडमिक फीस इसका eighteen thousand per year, eighteen thousand rupees per year कितना नॉमिनल चार्ज होगा, यानी कि आप यदि B.Tech के लिए, B.Tech के लिए बहुत कम चार्ज है, राइट। अदर आप यदि कॉलेज में admission लेते हो जेईई मेंस के थ्रू या प्राइवेट university में, तो वहां पर लाखों में फीस जाती है, you know that, आप सब जानते हो। यहां पर सिर्फ अट्ठारह हजार एक साल का है, ओके, because ये गवर्नमेंट से फंडेड है, तो यहाँ पर आपको काफी लाभ मिलने वाला है फीस में। और प्लेसमेंट की बात करें बेटा, प्लेसमेंट हाईएस्ट पैकेज डीयू से that is 26 lakh पर एनुअल, यानी कि 26 लाख का हाईएस्ट पैकेज यहाँ गया गया, मोटा मोटा मान सकते हैं। और यदि एवरेज पैकेज की बात भी करें तो मोर देन एट, एट लाख या नाइन लाख, तो इसके आसपास इसका एवरेज पैकेज माना जा सकता है।
इसका मतलब मैं रिकमेंड करूंगा बच्चों के लिए कि जो admission B.Tech में लेना चाहते हैं, जिनका <clears throat> यदि कोई जेईई मेंस में हाई रैंक आता है और वहां पर नहीं हो पा रहा, उसको बहुत छोटा एनआईटी मिल रहा है, तो ज़्यादा रिकमेंड करूंगा कि डीयू में इन ब्रांचेज के लिए admission ले सकते हैं और यहाँ पर कंपटीशन भी कम होगा, because आपको जो maths का लेवल पूछा जाएगा ओनली 12th NCERT, NCERT book से ही रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, रादर देन जो जेईई मेंस से पूछा जाता है उसमें एडवांस थोड़ा क्वेश्चंस का लेवल ज़्यादा होता है। ओके, तो कंपटीशन भी काफ़ी कम है। ओके, तो ये बात हुई डीयू university की, सिर्फ दो ब्रांचेज के लिए admission मांगे गए हैं B.Tech के लिए और उनकी नीड ये वाली है। इसके बाद मैं बात करता हूं नेक्स्ट है बनारस हिंदू university, BHU। काफी बड़ा नाम है, काफी बड़ी university है, काफी सालों से चल रही है बच्चों, ये बहुत ही अच्छी university है और यह भी B.Tech में admission देती है, CUET के थ्रू B.Tech में कुछ ब्रांचेस के लिए दे रही है। कौन कौन सी ब्रांचेज? ओनली सिर्फ दो ब्रांचेज के लिए रखा गया है, B.Tech for food technology and B.Tech for dairy technology. Okay, ये सिर्फ ओनली दो ब्रांच के लिए admission ले रहा है। और सेक्शन ए में जो इसमें जाने के लिए आपको यदि फूड टेक्नोलॉजी में जाना है, डेयरी टेक्नोलॉजी में B.Tech करना है, तो सेक्शन ए में थर्टी थ्री लैंग्वेज में से कोई सा भी लैंग्वेज का पेपर आपको अटेम्प्ट करने की जरूरत नहीं है, सेलेक्ट नहीं करना है, यहां पर कोई आपको एग्जाम नहीं देना है सेक्शन ए से। सिर्फ इसकी रिक्वायरमेंट है बेटा पीसीएम, फिजिक्स, केमिस्ट्री, maths, जो डोमेन सब्जेक्ट है, डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट है, उसमें से ओनली आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, maths ही का एग्जाम देना है, जो कंप्लीटली एनसीईआरटी बेस्ड होगा, 12th NCERT पर ही पेपर होगा, राइट। और section third, section third it means general test, तो इसमें भी कोई जनरल टेस्ट की रिक्वायरमेंट नहीं रखी है, यहां पर कोई जनरल टेस्ट नहीं लेंगे, सिर्फ पीसीएम के मार्क्स के बेसिस पर ही आपको admission मिलेगा, किसमें? बी BHU, यदि BHU में आप जाना चाहते हो। <clears throat> यदि हम एकेडमी फीस की बात करें, यानी कि साल भर की फीस, आपका जो खर्चा होने वाला है वो होगा सिर्फ, देखो बहुत ही बहुत ही बहुत ही कम चार्ज है। देखो यहां पर दस हजार पर ईयर, यानी कि दस हजार रुपए पर ईयर, राइट, ये आपका एकेडमी फीस होगा एक, एक साल का दस हजार, बहुत कम चार्ज है। इतने में तो कोई करा, आ, कोई मुझे नहीं लगता कि कोई कॉलेज university B.Tech करवाती हो, ठीक है। तो दस हजार पर ईयर <clears throat> आपका चार्ज होगा। प्लेसमेंट की बात करें बच्चों इसमें, तो प्लेसमेंट जो हाईएस्ट पैकेज गया है that is eleven lakh per annum, ग्यारह लाख, ग्यारह लाख रुपए पर एनम है यहाँ पर हाईएस्ट पैकेज, ठीक है। नो डाउट बहुत अच्छा है यहाँ पर, यदि आप फर्स्ट ईयर वहीं से प्लेसमेंट होते हो तो ठीक है। तो ग्यारह लाख आ, कम नहीं होते। और इसकी एवरेज की बात भी करें तो अप्रोक्सीमेट थ्री से स्टार्ट होगा, थ्री लाख या फोर लाख के आसपास। तो BHU अपना आप में बहुत बड़ा नाम है। और दूसरी चीज आ, यहाँ पर ब्रांचेस यदि आ, सबसे पहले फर्स्ट प्रेफरेंस बच्चों की तो सी एस आई टी और ई एस इस तरह की ब्रांचेस रहती है। यदि कुछ बच्चे जिनका स्टेटस कुछ अलग हो, जो यही चाहते हैं कि इन्हीं ब्रांचेज में वो admission लेना चाहते हैं B.Tech, ठीक है, तो फूड और टेक्नोलॉजी नो डाउट university का बहुत बड़ा नाम है, ठीक है, बी एच यू का। तो जिनको बहुत ज़्यादा हाई रैंक आ रही हो जेई मेंस में फाइव लैक्स सिक्स लैख, जिनको जेई मेंस का एनआईटी या एनआईटी बहुत दूर मिल रहा हो या फिर बहुत ही छोटा कॉलेज मिल रहा हो ना, तो I I will recommend this college, okay, इसमें admission ले लो, नो डाउट। फूड टेक्नोलॉजी जिसका इंटरेस्ट है डेफिनेटली uh, वो इसमें admission ले सकता है, ओके। तो ये सिर्फ आपको डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट का ही पेपर देना होगा, पीसीएम के मार्क्स देखे जाएंगे, राइट। कितनी अच्छी बात है भाई, ओनली एनसीईआरटी बेस्ड, ओके। तो ये हुआ सेकंड पर बनारस बीएचयू के बारे में। जो नेक्स्ट university है तीर्थंकर महावीर university टीएमयू, और ये बेस्ड है उत्तर प्रदेश यूपी में, ओके। इसका देखें ये जो कोर्सेज इसमें B.Tech कौन कौन सी ब्रांचेस के लिए दिए जा रहे हैं, B.Tech computer science, B.Tech electronics communications, B.Tech electrical engineering, okay. इनमें नीड क्या होगी, कौन से सेक्शन से कौन सा पेपर देना होगा, इन्होंने कौन से भैया कौन से स्पेसिफिक सब्जेक्ट की रिक्वायरमेंट। अच्छा देखो, वेरी गुड वेरी गुड भाई, देखो तीर्थंकर महावीर university ये भी एक अच्छा नाम है, बहुत ही डिसेंट university है और बहुत ही एकेडमिक इंफ्रास्ट्रक्चर भी बहुत अच्छा है। यहाँ की क्वालिफाइड फैमिलीज है, फैकल्टीज बहुत अच्छी है। आ, इसमें जो नीड है यहाँ पर सेक्शन है, सेक्शन ए में कुछ भी इन्होंने अप्लाई नहीं करना। सेक्शन ए में जो लैंग्वेज का टेस्ट आपको देने की जरूरत नहीं है। सेक्शन सेकंड डोमेन स्पेसिफिक यानी पीसीएम या पीसीबी के मार्क्स भी नहीं देखे जाएंगे। It means ये भी आपको एग्जाम देने की जरूरत नहीं है बच्चों, राइट। कितनी अच्छी बात, सिर्फ ये चेक करेंगे सेक्शन थर्ड से जनरल टेस्ट आपको देना है। कौन सा देना है? जनरल टेस्ट। तो जनरल टेस्ट सिंपल सा, बस इसके ही मार्क्स आपके चेक किए जाएंगे और उसके थ्रू आपको इस university में admission मिल जाएगा। कितनी अच्छी बात है भाई, आपको पीसीएम देने की जरूरत नहीं है। मोस्टली B.Tech के लिए पीसीएम या मैथ के मार्क्स जरूरी होते हैं, राइट। और यहां पर इन्होंने क्या बोल दिया, जनरल टेस्ट ही दो और admission लो। गुड। तो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो इन university में जाना चाहते हैं, जो जेईई मेंस और जेईई एडवांस नहीं देना चाहते, उनके थ्रू B.Tech या बी में admission नहीं लेना चाहते। तो I think ये ऑप्शन आपके सामने है बच्चों। बहुत ही कम कंपटीशन यहाँ पर होगा, only exam simple based NCERT based होगा, ठीक है, और ओनली जनरल टेस्ट के बारे में पूछा गया।
राइट। आपको दूसरे B.Tech के लिए बात कर रहा हूं स्पेशली, सिर्फ जनरल टेस्ट इस university में आपको admission लेना है तो जनरल टेस्ट देना होगा। एकेडमिक, अ, फीस की बात करें यहाँ पर तो देखो एक लाख पिचहत्तर हजार कितनी है भाई, साल भर की एक लाख पिचहत्तर हजार है। और इसका प्लेसमेंट हाईएस्ट पैकेज जो गया है that is twelve lakh, तो बारह लाख, ठीक है ना। तो, आ, I think मैं, आ, रिकमेंड करूंगा कि इस, आ, university में भी आप admission ले सकते हैं। ये मोस्टली सभी ब्रांचों में admission, आ, दे रहा है, B.Tech कंप्यूटर साइंस, सीएस में, ईसी में, ईई में। और, आ, बात करें आगे, आ, B.Tech सिविल इंजीनियरिंग में भी admission आपको मिल जाएगा यहाँ पर। B.Tech मैकेनिकल इंजीनियरिंग में भी आपको admission दिया जाएगा, ओनली सिर्फ जनरल टेस्ट पे बेस पर। तो कितनी अच्छी बात है भाई, राइट। तो, आ, उन बच्चों के लिए ये वीडियो काफी फायदेमंद होने वाला है जो, आ, जेईई मेंस की तैयारी तो कर रहे हैं लेकिन उनको लगता है कि वहां पर मुझे अच्छा कॉलेज नहीं मिल पाएगा या फिर, आ, कुछ, आ, आ, रीजंस की वजह से उनके मार्क्स कम आ रहे होंगे। तो, आ, यहाँ पर आप ये university में, आ, B.Tech के लिए admission ले सकते हो, बिल्कुल यस। तो आगे चलते हैं, इसके बाद तो ही तीर्थंकर महावीर university में। नेक्स्ट बात करते हैं बच्चों आईआईएमटी university मेरठ, ये उत्तर प्रदेश में है। और इसमें देखो इसमें कौन-कौन से ब्रांचेस में ये admission दे रहे हैं। B.Tech सीएस कंप्यूटर साइंस के लिए दिया जा रहा है, B.Tech सिविल इंजीनियरिंग के लिए दिया जा रहा है, B.Tech इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में भी आप admission ले सकते हो। और इनकी, अ, रिक्वायरमेंट क्या है भाई, CUET में आपको कौन से सब्जेक्ट का पेपर देना होगा। इन्होंने बोला है भाई सेक्शन ए में कोई सा भी पेपर आपको नहीं देना, यानी कि जो लैंग्वेज टेस्ट होगा वो नहीं अटेम्प्ट करना, वो सेलेक्ट ही नहीं करना। Okay, section second domain specific subjects में बोला है बच्चों PCM, physics chemistry maths, not biology. PCM के मार्क्स आपको देखे जाएंगे, physics chemistry maths domain specific subject में तीन सब्जेक्ट आपको सेलेक्ट करने हैं। क्या करने हैं, सेलेक्ट करने हैं। ओके, और सेक्शन थर्ड जो सेक्शन सब जनरल टेस्ट का था वो भी आपको नहीं देना, सिर्फ ये मार्क्स देखेंगे पीसीएम में। किसमें बच्चों, पीसीएम में ही मार्क्स देखे जाएंगे, राइट। आ, यदि इसकी एकेडमिक फीस की बात करें कि साल भर में कितना आपका स्पेंड होगा, ठीक है, कॉलेज में, इसका जो फीस है मोटा मोटी बात कर रहा हूं भाई बहत्तर हजार पर ईयर, इसके आसपास हो सकता है, it's not the exact data, but आसपास ही जो हमने एक्सप्लोर किया है इसके आसपास ही इसका फीस होने वाला है।
ओके, तो बहुत ही नॉमिनल है सही है इस चीज के लिए। और यदि प्लेसमेंट हाईएस्ट पैकेज इस university से कितना आ गया, देखो चौंतीस लाख दिया, साल भर का चौंतीस lakh, it's a biggest money. तो चौंतीस लाख यहाँ पर दिया हुआ है, तो ये तो बिगेस्ट हुआ। यदि हम छोटा भी बात करें, एवरेज पैकेज की बात करें, तो ऑलमोस्ट यहाँ से पांच से छह लाख, छह लाख से अपन स्टार्ट भी करें तो छह से सात लाख या दस लाख का एवरेज पैकेज यहाँ से जाने वाला है। ठीक है, तो ये भी एक अच्छी university है। और जो ब्रांचेज यहाँ दी जा रही है, computer science, civil engineering, electrical engineering, आगे देखें इसी में मैकेनिक मैकेनिकल इंजीनियरिंग भी, भी admission दिया जा रहा है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, देखो ये वाली एक ब्रांच आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो आज बहुत आ, अच्छा इन फ्यूचर में ये बहुत अच्छा करने वाली होगी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। और B.Tech एरोस्पेस इंजीनियरिंग में भी आपको admission मिलेगा, सिर्फ पीसीएम का आपको पेपर देना होगा। और बच्चों ये पूरा एनसीईआरटी बेस्ड, बार बार बोल रहा हूं कि एनसीईआरटी बेस्ड होगा तो ज्यादा कंपटीशन नहीं है, आप यहां पर भी ट्राई कर सकते हो, इन university में भी admission B.Tech के लिए ले सकते हो। ओके, सिर्फ पीसीएम का। ओके, नेक्स्ट university आती है महात्मा गांधी university. महात्मा गांधी university ये बिहार में लोकेटेड है और आ, इसके बारे में बता दूं कि ये भी एक डिसेंट university है। आ, इन्होंने सिर्फ एक ही ब्रांच के लिए ही admission मांगा है, सिर्फ B.Tech में सिर्फ कंप्यूटर साइंस है ओनली, बाकी ब्रांचेस के लिए यहाँ पर admission नहीं मिलेगा, सिर्फ कंप्यूटर साइंस सीएस के लिए ही यहाँ पर आप आवेदन कर सकते हो। और जो नीड होगी, इनकी रिक्वायरमेंट्स क्या होगी, सेक्शन ए में जो लैंग्वेज टेस्ट होता है CUET में वो आपको नहीं देना, बिल्कुल भाई। Section second domain specific subject से आपको पीसीएम ही सिलेक्ट करना है, फिजिक्स केमिस्ट्री maths बस। ओके, और सेक्शन थर्ड से जनरल टेस्ट भी नहीं देना, सिर्फ इसके मार्क्स आपके देखे जाएंगे, फिजिक्स केमिस्ट्री और maths के। ओके, और यदि एकेडमिक फीस की बात करें तो यहां पर जो साल भर आपका खर्चा होने वाला है वो एक लाख बीस हजार के आसपास होगा। हाँ, एक लाख बीस हजार के आसपास साल भर का खर्चा होगा, जो एकेडमिक स्ट्रक्चर या हॉस्टल फीस वहां का जो रहने वाला। प्लेसमेंट हाईएस्ट पैकेज की बात करें तो बारह लाख होगा, यहाँ पर कितना है, बारह लाख हाईएस्ट पैकेज जाएगा। तो आ, ये भी बहुत अच्छी university है, वैसे डिसेंट university है, अच्छा एकेडमिक इंफ्रास्ट्रक्चर है। तो आ, जो बच्चे सीएस के लिए ट्राई करना चाहते हो, जेईई मेंस में नहीं, यहाँ पर CUET के थ्रू, तो आ, जा सकते हैं, इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट university है हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल university, ये उत्तराखंड में स्थित है बच्चों, उत्तराखंड से। तो हेमवती नंदन बहुगुणा university ने कौन कौन से यहाँ पर कोर्सेज दिए हैं, B.Tech सीएस कंप्यूटर साइंस के लिए आप admission ले सकते हो, B.Tech इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशंस के लिए ले सकते हो, B.Tech electronics instrument engineer EIC branch के लिए भी admission यहाँ पर मिलेगा आपको। और सेक्शन ए जो लैंग्वेज टेस्ट होगा उसमें इसने कुछ नहीं बोला है, यानी कि लैंग्वेज टेस्ट का आपको सेलेक्ट नहीं करना है for B.Tech admission in this university. तो आपको यहाँ पर सेक्शन ए से कोई सेलेक्ट नहीं करना है। हाँ, डोमेन सब्जेक्ट से, डोमेन स्पेसिफिक जो सब्जेक्ट्स हैं बच्चों, वहां से आपको सिर्फ पीसीएम का ही देखना है। मैक्सिमम university जो B.Tech के लिए admission लेती है सिर्फ पीसीएम के मार्क्स ही चेक करती है, तो अधिकांश university ने पीसीएम के मार्क्स ही यहाँ पर रखे हैं, राइट। तो PCM, physics chemistry maths, physics chemistry maths के मार्क्स चेक किए जाएंगे। सेक्शन थर्ड से कोई यहाँ पर जनरल टेस्ट आपको नहीं देना। कितनी अच्छी बात है, सिर्फ पीसीएम पीसीएम देना है जो आपने 11th 12th में पढ़ा है, ओनली ओनली 12th class में पढ़ा, एनसीईआरटी वाला, राइट, ठीक है। यदि एकेडमिक फीस की बात करें तो बाईस हजार पर ईयर, अरे देखो कितनी, बीएचयू में दस हजार पर ईयर था, यहां पर बाईस हजार पर ईयर है, साल भर में बाईस हजार का खर्चा, बहुत कम खर्चा है भाई, है ना। आ, प्लेसमेंट हाईएस्ट पैकेज की बात करें तो फोर लाख यहाँ पर मैक्सिमम है, फोर से फाइव बढ़ा सकते हैं इसमें, ओके। तो पैकेज वाकई में कम है यहाँ पर, हम मान सकते हैं कि पैकेज कम है, बट ब्रांचेज ये सारी की सारी दे रहा है। यदि और ब्रांचेस में होगी तो नेक्स्ट हेमवती उसी university की बात करें तो मैकेनिकल में भी ये admission हो रहा, B.Tech के लिए इंफॉर्मेशन IT branch के लिए भी ये admission लेगा, ठीक है, और वही पीसीएम मांगा गया है। तो बेसिकली कंसेप्ट यही है कि इसका थोड़ा पैकेज, हाईएस्ट पैकेज कम है, बट यदि कई बच्चे जो इसमें सेटिस्फाई हो सकते हैं तो वो जा सकते हैं, okay. Next university university of Haryana, यदि हम बात करें हरियाणा university का, सेंट्रल university है, इन्होंने B.Tech के admission मांगे हैं, तो B.Tech for computer science, computer science में आप ले सकते हो, B.Tech इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में, B.Tech सिविल इंजीनियरिंग में, B.Tech प्रिंटिंग और पैकेजिंग, ये यहां पर देखो B.Tech प्रिंटिंग एंड पैकेजिंग में भी आप admission ले सकते हो यदि कुछ बच्चों का इंटरेस्ट हो। और जो इनकी नीड है, इन्होंने क्या बोला भाई, सेक्शन ए में आपको कोई सा भी लैंग्वेज टेस्ट नहीं देना, सेक्शन ए में लैंग्वेज टेस्ट नहीं मांगा गया है बच्चों। सेक्शन सेकंड डोमेन सब्जेक्ट से फिजिक्स केमिस्ट्री maths पीसीएम की रिक्वायरमेंट है, इसमें पीसीएम, इसमें पीसीएम, पीसीएम, सभी ब्रांचेस के लिए पीसीएम ही मांगा गया है, ओके। यदि सेक्शन थर्ड की बात करें तो जनरल टेस्ट नहीं देना है, जनरल टेस्ट की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, आपको सिर्फ पीसीएम का ही फोकस करना है। और एकेडमिक फीस की बात करें बच्चों तो यहां पर देखो इकसठ हजार पांच सौ रुपए पर साल, यानी साल भर का जो खर्चा होने वाला है इकसठ हजार पांच सौ रुपए अप्रोक्सीमेट, इसी के आसपास आपकी फीस रहने वाली है। Got it. Placement highest package यहाँ पर कितना, दो लाख का ही है, तो बहुत ही काफी कम है। हरियाणा university का है तो I think ये कोर्सेज तो सारे दे रहे हैं, बट पैकेज बहुत कम है।
तो <clears throat> यदि कुछ बच्चे देना चाहते हैं, इंटरेस्ट है, तो इन university में भी आप जा सकते हो, राइट। नेक्स्ट university है झारखंड, university ऑफ झारखंड। बच्चों देखो आ, ऐसे बहुत सारी university है जो B.Tech के लिए admission है, उन्हीं का एक्सप्लोर करके मैं आपके सामने ये डेटा लेकर आया हूँ कि कौन-कौन सी, आ, वैसे CUET, CUET exam में ऐसे 45 यूनिवर्सिटीज पार्टिसिपेट कर रही है, उनमें से जो कुछ सेलेक्टेड यूनिवर्सिटीज हैं जो B.Tech के लिए admission दे रहे हैं। हाँ, <clears throat> आपको जेईई मेंस देने की जरूरत नहीं है, यदि आप इन, इनके थ्रू admission लेना चाहते हो कुछ university में, तो उन्हीं का डेटा मैं आपके सामने लेकर आया हूं इसमें। ओके, हाँ, university झारखंड की बात करते हैं तो कोर्सेज और ब्रांचेज में देखो, यस, झारखंड ऐसा university है जो यहाँ पर integrated B.Tech plus MTech for computer science के लिए admission ले सकते हो। ये इंटीग्रेटेड कोर्स प्रोवाइड कर रहा है, यानी कि आप या पांच साल में, पांच साल में दोनों डिग्री ले सकते हो, B.Tech और एमटेक की। तो कंप्यूटर साइंस में भी ये दे रहा है और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में भी हो रहा है और सिविल इंजीनियरिंग में, यानी कि ये इंटीग्रेटेड कोर्स की बात कर रहा है। और यहाँ पर जो नीड होगी, जो इस पे कोर्सेज में admission लेने के लिए आपको जाना है, तो इन्होंने बोला है सेक्शन एम से आपको लैंग्वेज टेस्ट देने की जरूरत नहीं है, लैंग्वेज टेस्ट नहीं देना आपको। सेकेंड, सेक्शन सेकेंड से डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट से बच्चों पीसीएम फिजिक्स केमिस्ट्री में पीसीएम यहां पर भी देना है, पीसीएम यहां पर भी देना है, सिर्फ पीसीएम फिजिक्स केमिस्ट्री maths के मार्क्स ही चेक किए जाएंगे, उसी के बेसिस पर आपको admission मिलेगा। और सेक्शन थर्ड से जनरल टेस्ट की कोई जरूरत नहीं है। ओके, एकेडमिक फीस की बात करें तो पैंतीस हजार साल भर का पैंतीस हजार रुपए है। ओके, और हाईएस्ट प्लेसमेंट, हाईएस्ट पैकेज यहां से जो गया है वो छह लाख के आसपास गया। ओके, तो छह लाख बहुत अच्छा है यदि आप इनिशियली फ्रेशर्स हो तो नो डाउट बहुत अच्छा पैकेज है वैसे। तो बेसिकली ये इंटीग्रेटेड कोर्स के लिए जो बच्चे दोनों ही एक साथ करना चाहते हो, एक साल अपना बचाना चाहते हो कि पांच साल में हो जाए दोनों डिग्री, तो वो इनकी तरफ जा सकते हैं। ओके, नेक्स्ट university की बात करूं बच्चों, APJ Abdul Kalam technical university Uttar Pradesh में ये स्थित है और काफी अच्छी university है। इन केस ये अपकमिंग ईयर्स में काफी अच्छा करने वाली है, कुछ अलग-अलग चेंजेस इस university में होने जा रहे हैं टेक्निकल फॉर्म में। और यदि इसमें बात करें कि एपीजे अब्दुल कलाम university में कौन-कौन से कोर्स दिए जा रहे हैं, ये B.Tech के लिए एग्रीकल्चर, अभी यहां पर सिर्फ दो ही ब्रांच के लिए admission लिए जा रहे हैं B.Tech के लिए, एग्रीकल्चर और बायोटेक के लिए, B.Tech और बायोटेक और एग्रीकल्चर, बाकी ब्रांच के लिए admission नहीं है। यदि कहीं बच्चे जो एग्रीकल्चर और बायोटेक में जाना चाहते हैं, इन दो ब्रांचेस में जिनका इंटरेस्ट है वो इस university में admission ले सकते हैं। और इन्होंने जो नीड यहां पर बोला है कि सेक्शन ए से आपको लैंग्वेज टेस्ट की कोई जरूरत नहीं है बच्चों, लैंग्वेज टेस्ट नहीं देना है।
डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट से सिर्फ यदि बच्चा admission एग्रीकल्चर B.Tech में लेना चाहता है, सिर्फ डोमेन से आपको एग्रीकल्चर ही सेलेक्ट करना है। क्या सेलेक्ट करना है? एग्रीकल्चर, not PCM. Okay, क्योंकि ब्रांच के अकॉर्डिंग यहां पर एग्रीकल्चर ही, बस एग्रीकल्चर के मार्क्स देखे जाएंगे और आपको इसमें B.Tech में admission मिल जाएगा। और सेक्शन थर्ड से जनरल टेस्ट, हाँ एग्रीकल्चर प्लस जनरल टेस्ट भी बोल दिया है, तो जनरल टेस्ट यहां पर देखो अभी तक किसी में जनरल टेस्ट नहीं बोला था, कुछ university में बोला था। तो सेक्शन थर्ड से जनरल टेस्ट और एग्रीकल्चर, इन्हीं के दो मार्क्स के बेसिस पर आपको एग्रीकल्चर B.Tech में admission मिलेगा इस university में। ओके, सेकंड है B.Tech फॉर बायोटेक। बायोटेक में क्या है बेटा? बायोटेक में यदि आपको admission लेना चाहते हो तो सेक्शन फर्स्ट से लैंग्वेज सब्जेक्ट नहीं देना है, डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट से फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ पीसीएम देना है, राइट। ये ध्यान रखना होगा आपको जब आप फॉर्म फिलिंग करेंगे। और एक बात और बता दूं आपको कि एनटीए ने अपने फॉर्म फिलिंग CUET exam की फॉर्म फिलिंग वाली डेट एक्सटेंड कर दी गई है, तो काफी बच्चों का इसमें जुड़ा होने वाला है। और जब आप फॉर्म फिल करते, करते हो तब आप university का चयन भी करोगे, उसमें कोर्स भी पूछा जाएगा जिस कोर्स के लिए आप अप्लाई कर रहे हो, ठीक है, ये विशेष ध्यान रखना है। तो यहाँ पर पीसीएम सब्जेक्ट, जब आप डोमेन से सब्जेक्ट सेलेक्ट करोगे तो पीसीएम की रिक्वायरमेंट होगी बायोटेक के लिए। और बेटा इसमें देखो सेक्शन थर्ड में इसमें जनरल टेस्ट देने की जरूरत नहीं होगी, सिर्फ जनरल टेस्ट किसमें पूछा है आपको, एग्रीकल्चर में लेना है तो जनरल टेस्ट वहीं चेक किया जाएगा। इसमें पीसीएम, बस पीसीएम के मार्क्स आपके लिए काफी होंगे। ओके, और यदि एकेडमिक फीस की बात करें बच्चों तो एकेडमिक फीस में जो खर्चा होने वाला है पर साल, देखो यहां पर कितना है इकसठ हजार पांच सौ, ये अप्रोक्सीमेट मैंने निकाला है, तो इसके आसपास ही आपकी फीस रहने वाली है साल भर की। और यदि ये प्लेसमेंट हाईएस्ट पैकेज की बात करें बच्चों तो चौदह लाख यहाँ पर हाईएस्ट गया है, काफी अच्छा पैकेज है। और आ, ये university रिकमेंड करूंगा उन बच्चों के लिए जो एनआईटी में admission नहीं लेना चाहते, जेईई मेंस जिन्होंने दिया है लेकिन काफी हाई रैंक आई है, चा, चार लाख पांच लाख छह लाख, तो वो आ, काफी छोटा कॉलेज एनआईटी मिल रहा हो, तो बच्चों उन आप इन university में ले सकते हो admission. इस तरह की जो मैंने आज डेटा आपको बताया है, कुछ university लेकर आया हूं, इनमें आप admission ले सकते हो। नो डाउट बहुत अच्छी university है, कुछ कुछ की रैंकिंग कम हो सकती है, बट आपका इंटरेस्ट हो तो आप इन university में जा सकते हो, राइट। नेक्स्ट university है university ऑफ कर्नाटका। तो कर्नाटका में क्या बोला देख, B.Tech इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, सिर्फ इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में और इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन ईसी और ई दो ही ब्रांच के लिए इसने यहां पर बोला है B.Tech में। सेक्शन ए में कोई नीड नहीं है भैया, सेक्शन ए में आपको लैंग्वेज टेस्ट नहीं देना है बच्चों। आपको सेक्शन सेकंड में सिर्फ PCM, physics chemistry math, physics chemistry math के मार्क्स आपके देखे जाएंगे, राइट। और सेक्शन थर्ड से आपको जनरल टेस्ट देने की जरूरत नहीं है, सिर्फ PCM, okay, 12th best NCERT only. Academic fees की बात करें इस university में तो यहाँ पर हम बात करें sixty six six hundred rupees per year, यही आपका स्पेंड होने वाला है। इसके आसपास हो सकता है थोड़ा फीस, ओके, ये this is not the exact fees, but हम बात कर रहे हैं कि इसके नियरेस्ट ही फीस हो सकती है, ओके, बढ़ सकती है कुछ। प्लेसमेंट हाईएस्ट पैकेज की बात करें तो इस university से 4 लाख का ही गया है, 4 लाख के आसपास, थोड़ा सा बढ़ा सकते हो, थोड़ा सा कम कर सकते हो, ठीक है। तो नो डाउट यदि बच्चा यदि admission लेना चाहता है इस टाइप की university में तो जा सकता है इन ब्रांचेज के लिए। पीसीएम की नीड होगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं जगन्नाथ university जयपुर। जगन्नाथ university जयपुर में स्थित है भाई और ये भी सेंट्रल university के CUET के थ्रू ही आपको admission देगी। और इन्होंने जो B.Tech के लिए ब्रांचेज हैं, only B.Tech computer science, computer science के लिए मांगे, B.Tech सिविल इंजीनियरिंग के लिए सिविल इंजीनियरिंग यहां से कर सकते हो, B.Tech मैकेनिकल इंजीनियरिंग यहां से कर सकते हो। और इन्होंने सिर्फ देखो कितनी अच्छी बात है भाई, ये सबसे डिफरेंट university चली है अभी तक, जो हमने जो डेटा निकाला है इसमें सबसे डिफरेंट। इन्होंने जो नीड बोला है भाई, हमारी university में आपको B.Tech करना है तो आपको सिर्फ, आपको सिर्फ सेक्शन ए से ओनली इंग्लिश का ही पेपर देना है, ओनली इंग्लिश का ही पेपर देना है, ओनली इंग्लिश का ही पेपर देना है, लैंग्वेज टेस्ट सिर्फ इंग्लिश का पेपर देना है, बाकी डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट से कोई भी नहीं देना, पीसीएम पीसीएम नहीं देना। This is the different university, okay, ये सबसे डिफरेंट हुआ है, इन्होंने जो नीड हुआ है भाई, ये पीसीएम तो ले ही नहीं रही B.Tech के लिए। वाह कितनी अच्छी बात है यार, सिर्फ आपको सेक्शन ऐसे इंग्लिश वाला सेलेक्ट करना है और इंग्लिश का पेपर दे, उसके मार्क्स के बेस, बेसिस पर जगन्नाथ university जयपुर में आपको admission मिल जाएगा, ओके। और सेक्शन थर्ड से जनरल टेस्ट भी नहीं मांगा है इसने, राइट। तो बच्चों ये काफी अच्छी चीज है और आपका इजीली यहाँ पर admission हो सकता है। यदि हम एकेडमिक फीस की बात करें तो 1,15,000 यहाँ पर आसपास खर्चा होने वाला है आपका पर साल, ठीक है। और प्लेसमेंट हाईएस्ट पैकेज की बात करें तो 12 लाख यहाँ पर, इससे ज्यादा भी हो सकता है, इससे थोड़ा सा कम भी हो सकता है। तो 12 लाख काफी अच्छा पैकेज है। और आ, जो बच्चे यदि आ, <clears throat> जिनके मार्क्स पीसीएम में कम हो जाते हैं या पीसीएम में मार्क्स से कम से जेईई मेंस में admission नहीं मिल रहा या कहीं नहीं हो रहा, तो I will recommend this type of university, आप जा सकते हैं यहाँ पर। और आ, तीन ब्रांचेस में ये दे रहा है यहाँ पर, ओके। तो बच्चों ये आ, कुछ आ, चुनिंदा university में लेकर आया हूँ और जो सिर्फ आपको B.Tech के लिए admission देगी, राइट। आ, इस साल जो CUET होने वाला है ये डेटा उन बच्चों के लिए काफी फायदेमंद होने वाला है जो बच्चे आ, किसी कारणवश जेईई मेंस और जेईई एडवांस में अच्छी रैंक नहीं ला पाते, या फिर कोई भी निजी कारण हो सकता है, या फिर उनके आ, कुछ मार्क्स कम हो गए या रैंक ज्यादा आ गई, जिनकी रैंक ज्यादा आ गई तो फिर उसकी university या एनआईटी जो मिलेगा काफी छोटा मिलने वाला होगा। तो इसमें भी कुछ अच्छी यूनिवर्सिटीज हैं जिसमें वो admission ले सकते हैं।
ओके, तो इस वीडियो को आप उन बच्चों तक जरूर शेयर कीजिएगा ताकि सभी बच्चों को फायदा हो सके, और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट CUET से रिगार्डिंग सारी जानकारी आपको मिलती रहे। ओके, यदि आप और जानकारी चाहते हो तो हमारी वेबसाइट www.resonance.ac.in/CUT पर जाकर इसके बारे में डिटेल्स में देख सकते हो, क्या हम इसमें कोर्स प्रोवाइड करने जा रहे हैं आने वाले कुछ दिनों में। आप सारे कोर्स के बारे में यहाँ पर डिटेल्स में देख सकते हो। यदि आपको और भी कंटेंट चाहिए है तो आप रजिस्ट्रेशन करवाकर इन कोर्स का लाभ ले सकते हो। ओके, तो इसी तरह से और भी जानकारी हम ले, लेकर आते रहेंगे। Thank you.